जो किसान भाई अभी खरीब का मौसम आने वाला है जिसको बर्षा कालिन भिंडी करते हैं तो उस भिंडी का बहुत से किसान उतर भारत में 15 जून के आसपास से लगाना सुरू करते हैं और जुलाई तक लगाते रहते हैं तो ऐसे प्रजाती का चुनाव करें जिसमें पी ति प्रतिरोधी होगा तो यह आपको ध्यान रखना है तो इसके लिए मैं कुछ प्रजात्रों को आपको पताना चाहूँगा जैसे हमने पूर्षा संस्थान ने अभी पूर्षा भिंडी 5 प्रजात्री विक्सित की है इसका काफी व्यापक तरीके से भीज उत्पादन हो रहा तो इहां पर भी आप इस बीच को प्राप कर सकते हैं खेत भी अच्छा होना चाहिए जिसमें आपको जल निकास की उचीज ब्योस्ता हो और बलूई दोमट मिट्टी अच्छी रहती है और बरसात कालीन में आप भिंडी को मैं कहूँगा कि किसानबाई हमेशा मेड़ों प करेंगे इसके लिए मसीने का उप्यों कर सुखते हैं आप आजकर मसीने हैं जिस में इसमें कर होता है साथ सार सेंटी मेटर पे दो फिट की दूरी पर बजी बना लिए पैकर से आप कर दीए उसमें लाइन ने जब गवाई करते हैं किसानबाई तो आपका जमां बहुत तो बहुत आफानी से कर लेते हैं इसके बाद जो बीज आपने किसान भाईयों प्रात किया है उसका सोधन भी करना चाहिए तो कि यह बहुत आवस्य प्रक्रिया है जैसे बीज को आप क्या करेंगे बीज को आप 8-10 घंटा भीगा देंगे तो 8-10 घंटे के बाद उसको बीज करना चाहते हैं उसमें आपको ट्रैको डर्मा आता है इसकी पांच ग्राम मात्रा को किलोग्राम बीज की दर से मिला लेंगे तो इसमें से एक दवा का उपवयवाब करके अपने बीज को उपचावित कर लिजी और पहली सिचाई कोशिच करा करिए आप कि 8-10 दिम के बाद जब भीज ख्वासा उपर कौधित दवासा उपर आजाए तो करा करें और एक गुवाई के द्रेंद बाद एक प्रक्रिया और करनी है कि दान भाईयों को वई के द्रेंद बाद एक पैंडी में थिरिन दवा होती है जो आपको खर्मतवारों से आपके ख़तल को बचाती है रुआई के दुवंत बाद खेत में जमीन पर मिश्कों मिलाना होता है इससे इसकी पूरी लियर बन जाती है और जो प्री-अमर्जन्स बीड होते हैं जो अभी जमाओ कर रहे होते हैं वो नहीं आपाते हैं उपर तो इस तरीके से आपके फसर में काफी आपको खर्पतवारो से बचा हो जाएगा और जोड़ पूसरत तो आपने अपने फसर के लिदे रहे हैं आपके पहुत है प्रात करेंगे